नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 16 नवंबर 2020 की हिमाचल प्रदेश की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो पहली न्यूज़ है आज की, वो है आपकी शिमला से कि तीन माह बाद सूबे में बारिश, बर्फबारी से मनाली लेह मार्ग बंद। अगली न्यूज़ आपकी शिमला से है कि प्रदेश में 21 घर एक होटल राख, पटाखों से दर्जन लोगों लोग जो है झुलसे। दिवाली पर्व पर 18 जगह जंगलों में भड़की आग, बद्दी में टैंकर में आग, आधा दर्जन झुग्गियाँ जली। तो काफ़ी नुकसान जो है दीपावली के अवसर पर हिमाचल प्रदेश में हुआ है। अगली न्यूज़ जो है आपकी शिमला सोलन से है कि सूबे में एम्बुलेंस कर्मी सामूहिक अवकाश पर, शिमला में लगाया असमा। अगली न्यूज़ आपकी शिमला से है कि शिमला में खट्टर को सांस लेने में दिक्कत नहीं जा पाए किन्नौर। अगली न्यूज़ आपकी कि पति संग पहुंची साइना नेहवाल, राज्यपाल सीएम से की मुलाकात, हिमाचल में बैडमिंटन अकादमी खोलने की जताई इच्छा। अगली न्यूज़ है आपकी कि सरकारी स्कूलों में भरे जाएंगे शिक्षकों के चार हज़ार दो सौ चालीस पद, शिक्षकों की कमी से जुड़े मामले में प्रदेश सरकार ने हाईकोर्ट को कराया अवगत। उन्नीस सौ सैंतीस जी एफ टी, सात सौ इक्यानवे भाषा शिक्षक और पंद्रह एक हज़ार पाँच सौ दो जो है शास्त्रीय शिक्षकों के पद जल्द भरेंगे। अगली न्यूज़ शिमला से है कि दिल्ली, उत्तराखंड, चंडीगढ़ के लिए बहाल होंगे रूट। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना से तेरह की मौत, तीन सौ पचासी नए मामले जो हैं हिमाचल प्रदेश में एक दिन में आए हैं। और मंडी, शिमला और कुल्लू में बढ़े कोरोना के मामले, अतिरिक्त स्टाफ होगा तैनात। मौसम में बदलाव से तेज़ी से फैल रहा संक्रमण, जयराम। अगली न्यूज़ है आपकी कि प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीज भी कर सकेंगे पंचायत चुनाव मतदान, चुनाव में मतदान। अगली न्यूज़ है आपकी बद्दी सोलन से कि बद्दी बरोटीवाला नालागढ़ में सबसे ज़्यादा प्रदूषित हवा। अगली न्यूज़ आपकी शिमला से है कि दीपावली की रात शिमला में ग्यारह स्थानों पर लगी आग, एक गौशाला जली, रेस्टोरेंट की चिमनी में भड़की आग, फायर ब्रिगेड ने बुझाई। अगली न्यूज़ है आपकी कि वार्षिक परीक्षाएं स्थगित करने के फैसले का मंच ने किया विरोध, छात्र अभिभावक मंच ने सरकार और विभाग से की हस्तक्षेप की मांग। अगली न्यूज़ है आपकी कि सरकारी निजी बसों में भारी भीड़, फर्श पर बैठ किया सफ़र। तो दोस्तों ये थी आज 16 नवंबर 2020 की हिमाचल प्रदेश की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।